Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रिट्स इंडिया लिमिटेड की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसके फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ये आपके इंजीनियरिंग प्रोफेशनल पोस्ट के लिए निकाली गई है और आप इसके लिए कर सकते हैं अप्लाई ऑनलाइन, जिससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी जॉब रास्ता डॉट कॉम पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो पाँच ग्यारह दो हज़ार बीस से छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बीस तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं अगर आप एलिजिबल हैं तो। तो इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस, एज लिमिट, साथ में वैकेंसी डिटेल्स और इसकी जो क्वालिफिकेशन है वो सभी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, साथ में आपको अप्लाई का लिंक भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आकर आप इसकी डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आप इसकी नोटिफिकेशन को ध्यान से चेक करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आप आएंगे इसके ऑनलाइन पोर्टल पर। तो यहाँ पर जो ये ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पोर्टल है, यहाँ पर लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड चाहिए आपको अप्लाई करने के लिए। तो सबसे पहले आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा न्यू रजिस्ट्रेशन का, आप इस सेक्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है वैकेंसी नंबर, तो चौदह, पंद्रह और सोलह, क्योंकि हम इंजीनियर पोस्ट के लिए बात कर रहे हैं तो इनमें से आपको कोई भी पोस्ट सेलेक्ट करनी है। अगर आप सत्रह या बयालीस में एलिजिबल हैं तो आप इनके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पर इन पोस्ट के लिए जो कि इंजीनियर पोस्ट है। जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करेंगे, पोस्ट अप्लाइड आपको सेलेक्ट करना है और इसके बाद नेम ऑफ एप्लीकेंट आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपका फादर नेम या फिर हस्बैंड नेम, जो कि आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आपके जेंडर का है, जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, general, S C, S T, O B C, E W S, आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप इस कैलेंडर से यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो आपको डी ओ बी पूरी आपकी यहाँ पर आपको सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके मोबाइल नंबर का है, आपकी मेल आईडी का है। तो ये फ्रेंड्स आप अपने अकॉर्डिंग लिखेंगे और जो भी आपका active and valid mobile number and mail ID है वो आप यहाँ फिल करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर mobile number and mail ID enter करने के बाद आप यहाँ पर आगे की प्रोसेस में पार्ट ले सकते हैं। मैं अभी सैंपल के तौर पर मैंने mobile number and mail ID लिख दिया है, आपका जो भी एक्टिव एंड वैलिड है वो आप यहाँ फिल कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप पहले कभी यहाँ पर रिट्स की रिक्रूटमेंट प्रोसेस में अगर आपने भाग लिया है, अपेयर हुए हैं, तो आप यस करके उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे, नहीं तो नो करेंगे। पीएच कैंडिडेट आप हैं तो यहाँ पर आप इस कैटेगरी को सेलेक्ट करेंगे और इनमें ओ ए, ओ एल या फिर कर्ड या फिर एसिड अटैक विक्टिम आप क्या है इनमें से सेलेक्ट करके आपकी परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी बता सकते हैं, नहीं है आप नो करेंगे। एक्स सर्विसमैन आप हैं तो आपकी सर्विस का जो पीरियड है वो आप बताएंगे ईयर्स में। जम्मू एंड कश्मीर के आप निवासी हैं या फिर डिफेंस पर्सन, आप डिसेबल्ड पर्सन हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। ईसीओ है तो यस या नो कर सकते हैं।
रिट्स के रेगुलर या कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय हैं तो अपना एम्प्लॉय नंबर दे सकते हैं। तो ये बेसिक जानकारी आपको यहाँ पर यस या नो करनी होगी और इसके बाद आपको सबमिट करना होगा। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपको मेल कर दिया जाएगा आपका जो लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड है, जिससे आप इसमें लॉगिन कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आपका लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड मिल जाएगा और इसके बाद आप यहां से लॉगिन कर सकते हैं। थोड़ा वेट ज़रूर कीजिएगा क्योंकि प्रोसेसिंग इसमें थोड़ा टाइम लेती है और जैसे ही प्रोसेसिंग होगी आपको आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। नोट डाउन करने के बाद आपको आपकी लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड यहाँ पर फिल करना है और उसके बाद यहाँ से आपको लॉगिन करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो आपका रजिस्ट्रेशन आपका कंप्लीट होने के बाद आपके सामने कुछ लॉगिन करेंगे तो आपको ब्लैंक पेज मिलेगा। अब यहाँ पर आपको ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा फिल पर, क्योंकि आप फॉर्म ने आपने अभी तक फिल नहीं किया है तो आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप प्रीव्यू देख सकते हैं, आपकी डिटेल्स देख सकते हैं, आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर सकते हैं, पेमेंट आप अपलोड कर सकते हैं, आपका रजिस्ट्रेशन कार्ड, पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। तो ये बेसिक आपको ऑप्शंस दिए गए हैं। सबसे पहले आप क्लिक करेंगे फिल या मॉडिफाई एप्लीकेशन फॉर्म पर। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए एप्लीकेंट डिटेल ऑप्शन आपका आ जाएगा, आपकी डिटेल्स ऑटोमेटिक फिल मिलेंगी जो भी आपने रजिस्ट्रेशन में फिल की है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका एड्रेस देना है, तो आपका जो भी पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ लिखेंगे और इसके बाद आपका जो स्टेट है जहाँ के आप निवासी हैं वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस लिखना है तो आपको यहाँ पर देखिए सबसे पहले एड्रेस पूरा यहाँ पर लिख दीजिए, जिसमें अपना डिस्ट्रिक्ट भी आप मेंशन करेंगे। ऐसे ही फ्रेंड्स आपका यहाँ पर कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस भी आपको यहाँ पर मेंशन करना है और इसके बाद यहाँ से आपको स्टेट चूज करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप चाहें तो अपना पिन कोड भी लिखना चाहें तो आप वो भी लिख सकते हैं, क्योंकि अभी यहाँ पर इन्होंने कुछ भी पूछा नहीं है तो इससे कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। अगर आप नॉर्मल ऐसे भी लिखते हैं, अगर आप पिन कोड भी देना चाहें तो पिन भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, क्योंकि आपका पूरा एड्रेस आपको लिखना है। तो मैंने यहाँ पर अभी शॉर्ट में ये एड्रेस लिखा है, आपका जो भी एड्रेस है वो पूरा आप लिखेंगे। अगर आप विलेज के निवासी हैं तो आपका विलेज, पोस्ट और आप सारा तहसील जो भी है वो आप लिखकर कंप्लीट यहाँ पर इसको करेंगे। ऐसे ही फ्रेंड्स आपका टेलीफोन नंबर यहाँ पर आप दे सकते हैं। टेलीफोन नंबर में आप मोबाइल नंबर भी दोबारा दे सकते हैं। आइडेंटिफिकेशन मार्क में आप कोई भी यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन जो प्रूफ है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। मान लीजिए आपके पास आधार कार्ड है, आप आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे, आधार कार्ड का नंबर देंगे। आपका रिलीजन क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। आपका जो लैंग्वेज है जो आप जानते हैं वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन किसमें है आपकी, आप देना चाहे दे सकते हैं, नहीं तो ब्लैंक छोड़ सकते हैं। रिटर्न आपका एग्जाम सेंटर आप कहाँ लेना चाहते हैं तो वो आपको यहाँ पर चूज करना होगा, आपके अकॉर्डिंग जो भी आप लेना चाहें वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद कैंडिडेट जीएसटीएन नंबर है तो फ्रेंड्स आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं और इसके बाद इन डिटेल्स को फिल करने के बाद आप सेवन कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आएगा आपका क्वालिफिकेशन सेक्शन। तो सबसे पहले क्वालिफिकेशन पे आपकी ग्रेजुएशन है, अदर है या ग्रेजुएट इन इंजीनियरिंग है, ये आपको सेलेक्ट करनी है। इसके बाद डिग्री का नाम आपको लिखना है तो आपको यहाँ पर डिग्री का नाम एंटर कर देना है। इसके बाद डिसिप्लिन आपको सेलेक्ट करनी है तो आपकी जो भी डिसिप्लिन है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ईयर ऑफ पासिंग आपका क्या है तो आपको यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग मिल जाता है, आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका ईयर ऑफ पासिंग है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे।
इंस्टीट्यूट का नाम क्या है, तो आपका जो भी इंस्टीट्यूट का नाम है पूरा नाम आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद आपका सेम आपकी यूनिवर्सिटी नेम और परसेंटेज आपकी कितनी है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपको सीजीपीए या फिर आपको डीजीपीए या जीपीए मिला है तो उसको कन्वर्ट करके लिखना है आपको परसेंटेज में, और उसके बाद ही आप यहाँ से इसको सेव करेंगे। सेव करने के बाद फ्रेंड्स अगर आपके पास कोई हायर क्वालिफिकेशन है या फिर कोई अदर आपके पास डिटेल्स हैं तो आप यहाँ पर अदर सेलेक्ट करके भी उसकी एंट्री कर सकते हैं। और इसके बाद आपको नीचे देखिए डिटेल्स देखने को मिल जाएंगी और इसके बाद एडिशनल कोई हायर क्वालिफिकेशन की जानकारी आप यहाँ पर भी प्रोवाइड कर सकते हैं और सेव एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके बाद है आपका पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस। अब यहाँ पर जो आपका एक्सपीरियंस है ये आपकी एजुकेशन क्राइटेरिया कंप्लीट होने के बाद होना चाहिए। अब बेसिक जानकारी क्या है, सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन है, किस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते थे, किस पोस्ट पर आप काम करते थे, आपकी सैलरी क्या थी लाख में, तो आपको यहाँ पर बतानी होगी। तो आपको एनुअल सैलरी बतानी है, मतलब पूरे साल की सैलरी। अब वहाँ पर आपको लिखने के लिए आप यहाँ पर इस तरह से लिख सकते हैं। इसके बाद कब से कब तक आपने काम किया तो आपको आपकी जो डेट है वो मेंशन करनी होगी। तो आप यहाँ पर आपके अकॉर्डिंग जो भी आपकी डेट होगी वो आप यहाँ मेंशन जरूर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स कब तक आपने काम किया है तो आपको यहाँ पर देखिए जो जानकारी चूज करनी है वो आपको यहाँ पर एक ग्यारह मैक्सिमम यहाँ पर चूज कर सकते हैं, क्योंकि ये कट ऑफ डेट है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपने पहले किया है तो आप यहाँ पर पहले की डेट ले सकते हैं। अगर आप प्रेजेंट में भी शो करना चाहें तो आपको एक ग्यारह दो हज़ार बीस ही चूज करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे एक्सपीरियंस डिटेल है, तो आपका जो एरिया ऑफ वर्क था वो फ्रेंड्स आप शॉर्ट में आप यहाँ पर 200 कैरेक्टर्स के अंदर बता सकते हैं और इसके बाद यहाँ से इसको सेव एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपलोड करने हैं अब आपके एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स। डॉक्यूमेंट्स का मतलब है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर। साइज आपको दिया गया है, जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। मैक्सिमम साइज आपका ये रहेगा और इसके बाद आप यहाँ पर ब्राउज के माध्यम से फाइल को सेलेक्ट करके अपलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स फोटो एंड साइन यहाँ पर मैंने अभी सैंपल के तौर पर अपलोड कर दिए हैं। इनका प्रीव्यू जब आपको देखने को मिल जाए आप इसे डिक्लेयर कर सकते हैं और इसके बाद यहाँ से एप्लीकेशन प्रीव्यू वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स अब आपको जो आपका प्रीव्यू है एप्लीकेशन फॉर्म का वो आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर स्क्रॉल करते हुए सारी डिटेल्स को आप चेक ज़रूर करेंगे, क्योंकि अगर आप चेक नहीं करते हैं, कोई गलती करते हैं तो फ्रेंड्स फिर आपका एडिट नहीं होगा। इस चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है सबमिट का। आप इस सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर आपको लगता है कोई गलती नहीं है, गलती है तो आप बैक जाकर उसको सही कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप चाहें तो आप यहाँ पर अपना एप्लीकेशन प्रीव्यू दोबारा चेक कर सकते हैं और इसके अलावा आपको यहाँ पर मेक पेमेंट करना है, जिसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर टोटल आपका अमाउंट जो पेबल है वो आपको यहाँ मिलेगा। आपको मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा।
इसके बाद फ्रेंड्स देखिए credit card, debit card, net banking किसी भी माध्यम को आप चूज करके आपका जो पेमेंट है वो कंफर्म आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जब अपना आप पेमेंट कंप्लीट कर देंगे, आप चाहें तो आपके पेमेंट की इनवॉइस डिटेल यहां से चेक कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट अपलोड यहां पर करना मैंडेटरी नहीं है, इस वैकेंसी के लिए रिक्वायर्ड नहीं है, इसलिए फ्रेंड्स आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा। पेमेंट कंप्लीट करने के बाद आप यहां से जो प्रिंट रजिस्ट्रेशन कार्ड है इसको अपना निकाल कर रख लेंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर आपकी जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगी और उसके बाद आप लॉग आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वैकेंसी की जो डिटेल्स है वो मैंने आपको प्रोवाइड की, क्या क्या स्टेप आपको फॉलो करने हैं, क्या डिटेल्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है जॉब रास्ता डॉट कॉम पर। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.